हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ECHS जो कि सभी pensioners और भूतपूर्व सैनिकों के लिए मेडिकल फैसिलिटी है, उसके बारे में बात करेंगे। और अभी इससे जुड़ी जो इम्पोर्टेंट अपडेट आ रहा है, जैसा कि ECHS जो है टाइम टू टाइम नए नए अपडेट्स निकालते रहते हैं, तो इस बार जो है जो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीनेशन है, ECHS के जितने भी जो यूज़र्स हैं उनके लिए जो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीनेशन कराई गई है, उससे रिलेटेड अभी एक लेटेस्ट ऑर्डर आया हुआ है। हम बात करेंगे कि अभी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीनेशन से रिलेटेड इसमें क्या-क्या पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं और कब से शुरू होने वाली है, क्योंकि ऑलरेडी जो है देश भर में जो है कोविड नाइन्टीन की वैक्सीनेशन शुरू हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। चलिए दोस्तों, देखते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट अपडेट में क्या मेंशन किया गया है। अब देख सकते हैं दोस्तों, सभी रीजनल सेंटर्स को भेजा गया है ये, इसमें कि Covid vaccination ECHS beneficiaries for above sixty years और जो 45 ईयर्स से 60 ईयर्स के बीच में है, जिन जिन लोगों ने जो है ECHS की जो है मेंबरशिप लिया है। इसमें जो प्रिवेलिंग गाइडलाइंस हैं उन कोविड वैक्सीनेशन, जो कि 60 ईयर्स से अबव, 45 ईयर्स से अबव, उसको मानना है। As all ECHS polyclinic will act as Covid registration facilitation centres for providing assistance to ECHS beneficiaries. तो जो रजिस्ट्रेशन वाला काम है वो ECHS के पॉलीक्लिनिक्स में होगा। All ECHS polyclinic should earmark one और two computer with internet facilities which is already existing at polyclinic. तो पहली चीज़ है, क्योंकि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होगा तो इंटरनेट की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए, प्लस कंप्यूटर होने चाहिए। उसके बाद से जो है ECHS, क्योंकि अब ये जो वैक्सीनेशन है काफ़ी बड़े मात्रा में किया जाना है, बड़े पैमाने पे किया जाना है, तो जो ECHS के जो स्टाफ है उनको ट्रेनिंग देना ज़रूरी है। और जो मेडिकल ऑफिसर है of ECHS polyclinic should provide medical certificate to ECHS beneficiaries of age group 45 years to 59 years. और जो भी फॉर्मेट होगा वो भी डिसाइड किया जाएगा। तो इसमें जो है बहुत बड़ा जो है ऑर्डर निकला है, जिससे कि जो ये जो वैक्सीनेशन वाला पार्ट है वो प्रॉपर चल सके। इसमें आप देख सकते हैं in age group above fifty years, sixty years से बिलो, फोर्टी फाइव ईयर्स से अबव, उसके लिए जो आप देख सकते हैं कोविड वैक्सीनेशन आज for general public will involve people above the age of fifty years and with deemed to be in greater risk, और बाकी जिनको ज़्यादा रिस्क है उसको। तो दोस्तों ये जो वैक्सीनेशन वाला प्रोसेस शुरू हो चुका है और ये ECHS में इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। आप देख सकते हैं ये एक मार्च का ही अपडेट है और जल्दी जो है इसमें पॉलीक्लिनिक्स में जाके आप पता कर सकते हैं कि आगे का क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी ECHS के लिए लेटेस्ट जो अभी ऑर्डर आया है जिसमें कि कोविड की वैक्सीनेशन से रिलेटेड है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.